नमस्ते सदावत्सले मातृभूमि। हम लोग चर्चा करने जा रहे हैं पाँच अगस्त 2019 को जो परिवर्तन जम्मू कश्मीर में आया, मतलब आर्टिकल 370, आर्टिकल 35 कैपिटल ए, जम्मू कश्मीर का अपना संविधान, या जो जम्मू कश्मीर के लोकल लॉज या जम्मू कश्मीर के वो कानून जो स्टेट ने बनाए थे, सेंट्रल लिस्ट के वो कानून जो स्टेट ने बनाए थे, वो सब कुछ ख़त्म कर दिया था भारत की सरकार ने। उसके बाद लोगों ने कहा क्या परिवर्तन आ रहा है, क्या परिवर्तन हो सकता है। जम्मू कश्मीर से जो लोग पीडीपी से या फिर नेशनल कॉन्फ्रेंस से या दूसरी पार्टियों से अभी भी टीवी चैनल्स पर आते हैं तो उनका एक ही जवाब होता है, कोई परिवर्तन नहीं है, कोई कोई कुछ नहीं, अब तो बदहाली सिचुएशन और है। एक जानने वाला मुझे मिला, जम्मू कश्मीर के रहने वाले थे, धर्म से मतलब संप्रदाय से मुसलमान थे। हमने उनसे पूछा, कुछ दिन दो तीन दिन पहले की बात है, हमने उनसे पूछा कि आर्टिकल 370 के जाने के बाद आपको क्या बदलाव लगता है? बोले कुछ नहीं, मैं तो पहले भी वैसे ही था, अभी भी वैसे ही, कोई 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 ऐसा परिवर्तन नहीं, आने से भी नहीं था और जाने से भी नहीं, ऐसा ऐसा स्टेटमेंट दे दिया। लेकिन जो परिवर्तन दिखना चाहिए था वो 5 अगस्त 2019 के बाद दिखना शुरू हुआ। मोदी सरकार ने जिस प्रकार से जम्मू कश्मीर में एडमिनिस्ट्रेटर बिठाकर उसको सेंट्रल टेरिटरी घोषित करके, यूनियन टेरिटरी घोषित करके, लद्दाख के पोर्शन को वहाँ से बाहर करके, मनोज सिन्हा साहब जो UTTER PRADEsh से जाते हैं और रेलवे मिनिस्टर रहे हैं, इंजीनियर हैं, उनको जब बिठाया तो काम सिस्टमेटिक होना था, काम सिस्टमेटिक होता दिख रहा है और इसके अतिरिक्त जो बदलाव होना चाहिए वो बदलाव दिख रहा है। इसका एक जीता जाता इलस्ट्रेशन अभी सामने आया। आप जान ही रहे हैं कि जम्मू कश्मीर में कितने नरसंहार हुए। उन्नीस सौ नवासी, नब्बे, इक्यानवे में जो बड़ा बड़ी घटना हुई थी, वो घटनाएं रुकी नहीं। अभी लोग कह रहे हैं वहाँ कश्मीरी हिंदू अभी भी मर रहे हैं, कभी छः महीने में, सात महीने में, तीन महीने में, चार महीने में एक सूचना आती है। लेकिन वो अगर हिंदू है तो उसको एक कलर दिया जाता है कि ये कश्मीरी हिंदू की हत्या है, जो जिसको वहाँ का एक विशेष समुदाय कश्मीरी पंडित कहता है। कश्मीरी पंडित शब्द इसलिए इस्तेमाल किया जाता है ताकि जो हमारे देश में ब्राह्मण विरोधी शक्तियाँ हैं या जो ऐसी शक्तियाँ हैं जी जो ओबीसी राजनीति करती हैं, जो एससी एसटी राजनीति करती हैं, उनको वो सूट करता है। और ये इसलिए भी कहा गया, कहा जा रहा है या, या ये शब्द उड़ाया जाता है ताकि पूरा हिंदू समाज कहीं नरसंहार का चर्चा न करने लगे सिस्टमेटिक तरीके से। इसलिए मैं उसको हिंदू कहता हूँ और ये कहता हूँ हिंदू नरसंहार हुआ। उन्होंने कश्मीरी पंडित शब्द इस्तेमाल किया है, Nandi marg. आपको याद होगा 2003 का Nandi marg जनसंहार, Nandi Marg जनसंहार में 24 हिंदुओं की नृशंस हत्या कर दी गई थी, एक आध की नहीं, 24 लोगों की एक साथ हत्या की गई हो मतलब क्या है, नरसंहार ही हुआ था। लश्कर तैयबा उसमें शामिल था, वहाँ के लोकल आतंकवादी उसमें शामिल थे, कई सारे लोग। मुकदमा हुआ। मुकदमा लिखने के बाद अब मज़े की बात यह है कि 1989 1990 का जो एक्सोडस हुआ, जो नरसंहार हुआ, उसमें तो मुकदमा भी नहीं लिखा गया। बड़ी भारी तादाद में महिलाओं बच्चों के साथ गलत हुआ और पुरुषों को मार दिया गया, वो वहाँ से माइग्रेट करना पड़ा, वहाँ से चले, लेकिन मुकदमा भी नहीं लिखा था। बार बार कोर्ट जाने के बावजूद होता यही रहा कि नहीं साहब इतना पुराना है और ये नहीं हो सकता। लेकिन 2003 का जो वहाँ नरसंहार हुआ उस पर तो मुकदमा लिखा गया था, उस पर एफआईआर भी हुई थी, क्योंकि केंद्र में अटल बिहारी वाजपेयी जी की सरकार थी। और जब उस पर मुकदमा लिखा गया तो कोर्ट में फाइल चली गई, सैंतीस लोगों का उसमें नाम आया जो कि एविडेंस देने वाले थे, यानी कि विटनेस थे, जिन्होंने 24 लोगों की हत्या होते हुए देखा। ऐसे सैंतीस विटनेस उसमें हुआ करते थे। लश्कर तैयबा का कमांडर और बहुत सारे लोगों का को एक्यूज्ड बनाया गया, कोर्ट में फाइल गई। अब देखिए 2019 से पहले का क्या था, कोर्ट में फाइल गई, डिस्ट्रिक्ट कोर्ट ने, यानी कि डिस्ट्रिक्ट एडीजे ने, जिसकी अदालत में वो कॉग्निजेंस लेने के बाद मुकदमा चल रहा था, उसने फाइल शुरू करने से मना कर दिया। सोच कर देखिए, उसने फाइल शुरू करने से मना कर दिया और पुलिस ने जो वहाँ लगाया वो ये कहा कि लश्कर तैयबा का कमांडर जो उसमें मुख्य अभियुक्त है उसका इनकाउंटर हो गया है। होता क्या था अभी तक कि जम्मू कश्मीर की पुलिस जिस समय आतंकवादियों को पकड़ने के लिए फोर्स, सेंट्रल फोर्स जाती थी, उस समय जम्मू कश्मीर की लोकल पुलिस भी जाती थी। जम्मू कश्मीर की लोकल पुलिस ऐसे अभियुक्तों का इनकाउंटर कर देती है, जानबूझकर उनकी गिरफ्तारी हो सकती है लेकिन फिर भी इनकाउंटर करती है, मिलिट्री उनको पकड़ सकती है, फिर भी जम्मू कश्मीर पुलिस उसमें गोली चला देती है। बुरहान वानी एक बड़ा इलस्ट्रेशन है। ये इल्ज़ाम तो ये लगाया गया कि बुरहान वानी की का इनकाउंटर सेंट्रल फोर्सेस ने किया। सत्य ये है लोगों का कहना कि बुरहान वानी को जो गोली मारी गई वो गोली जम्मू कश्मीर पुलिस के द्वारा चलाई गई थी। यही कारण था कि 2019 में जिस समय आर्टिकल 370 35 कैपिटल ए हटाया गया, उस समय जम्मू कश्मीर की पुलिस से केंद्र सरकार ने, चूँकि केंद्र शासित के चूँकि उस पर एलजी बैठे हुए थे या गवर्नर बैठे हुए थे, तो उनसे बंदूक जमा करवा ली शस्त्रागार में और उनको डंडे पकड़ा दिए गए थे। अब केंद्र सरकार को ये अगर अंदाज़ा नहीं था कि जम्मू कश्मीर की पुलिस ही सब गड़बड़ करती है तो केंद्र सरकार क्यों उसको डंडा पकड़ाती है? और ये ये आदेश कर दिए गए कि जो सिक्योरिटी फोर्सेस हैं, पैरामिलिट्री फोर्सेस वहाँ पर बैठी हुई, सीआरपीएफ वगैरह, वो ही गोली चलाएंगे, जम्मू कश्मीर पुलिस डंडा लेकर चलेगी और जम्मू कश्मीर पुलिस उनकी सहायता करेगी। परिणाम आपने देखा 2019 में जिस समय आर्टिकल 370 35 कैपिटल ए में संशोधन किया गया है, उनको ख़त्म किया गया, तो कोई नरसंहार नहीं हुआ, कोई विद्रोह नहीं हुआ, कोई घटना नहीं हुई। जम्मू कश्मीर पुलिस के हाथ में अगर गोली होती तो ये संभव है कि वो 100-200 को उड़ा देते और उसके बाद दंगे भड़क जाते, देश नहीं विश्व भर में ये समाचार बनता और, और पैरामिलिट्री फोर्सेस या सेंट्रल फोर्सेस को बदनाम किया जाता। यही कारण है कि जम्मू कश्मीर पुलिस ने केस बनाया। केस में उन्होंने कहा कि लश्कर तैयबा आ चुकी, लश्कर तैयबा का एनकाउंटर के, के कमांडर का एनकाउंटर कर दिया गया और ये कहा गया कि लश्कर तैयबा के चूंकि कमांडर का एनकाउंटर हो चुका और बाकी लोग भाग गए हैं, डिस्प्लेस हो गए, जम्मू कश्मीर से चले गए। वो देश के विभिन्न कोनों में रहते हैं, जम्मू कश्मीर में नहीं रहते, वो पाकिस्तान चले गए हैं, इसलिए इस पर ट्रायल नहीं चलाया जा सकता। और ये भी कहा गया कि जो 37 विटनेसेस हैं उसमें से 13 विटनेसेस को तो कोर्ट ले जाया जा सका, बाकी के जो विटनेस थे वो तमाम तरह के कैंपों में रह रहे हैं और वो आना नहीं चाहते, इसलिए इसका ट्रायल बंद कर दिया जाए। एडीजे ने वो फाइल रोक कर रखी थी। मामला पहले सुप्रीम कोर्ट गया था तो सुप्रीम कोर्ट ने भी कहा था कि भाई ये क्यों नहीं करते। हाई कोर्ट में जब मामला गया और हाई कोर्ट से कहा था कि भाई इसको रिज्यूम करने में क्या समस्या है, ये फाइल बंद कर दी गई है, ये कहते हुए कि एविडेंसेस नहीं है, प्रोसिक्यूशन नहीं हो पा रहा है और जो अभियुक्त हैं वो मर गए हैं या भाग गए हैं, इसलिए इस फाइल को आगे चलाने की ज़रूरत क्या है। और तमाम तरह के हवाला ये दिया गया कि नहीं नहीं वो वहाँ रहते हैं, यहाँ रहते हैं और लंबा समय हो गया, 20 साल हो गए, 2003 का जनसंहार है, 20 साल हो गए सब, अब ट्रायल चलाने का कोई मतलब नहीं होता। पूरे देश में आप देखते ही होंगे कि हमारी जुडिशरी कितनी मुस्तैद है कि वो ट्रायल 3 दिन में शायद चलाकर ख़त्म कर देती होगी। हमारे यहाँ तो एक सामान्य सी बात है कि एक ट्रायल शुरू होता है तो क्रिमिनल ट्रायल में 3-4 वर्ष लग जाते हैं और सुप्रीम कोर्ट पहुँचते पहुँचते कहो 15 या 20 साल भी लग जाए। अगर अभियुक्त जेल के अंदर है तो जल्दी जल्दी पहुंचती जाएगी, जब अभियुक्त जेल के बाहर है तो वो प्रोसीडिंग में ही रुकी रहती है, बेल पे ही खेल होता रहता है। ये कहते हैं कि 20 वर्ष लगभग हो गए हैं, इसलिए इसका ट्रायल चलाना उचित नहीं होगा। जो डिस्ट्रिक्ट कोर्ट है वो भी उस पर कोई संज्ञान नहीं ले रहा। हाई कोर्ट ने कहा कि मामले को रिज्यूम करने के लिए कोई टाइम लिमिट नहीं होती। क्रिमिनल केस को रिज्यूम करने के लिए, रीइंस्टीट्यूट करने के लिए, दोबारा शुरू करने के लिए, फाइल को दोबारा खोलने के लिए कोई टाइम लिमिट नहीं होती। ऐसे कई जजमेंटों का हवाला दिया गया और कहा गया कि नहीं, ऐसा ठीक नहीं है। हाई कोर्ट ने डिस्ट्रिक्ट कोर्ट को ये आदेश किया कल और उस आदेश में उन्होंने कहा कि चूंकि सुप्रीम कोर्ट का डायरेक्शन आ चुका है, हाई कोर्ट को करना है, इसलिए एक्सपीडाइट का ऑर्डर किया, जितनी जल्दी हो सके उतनी जल्दी इस फाइल को खोलकर इस फाइल में इस, इस केस को सुनवाई करी जाए। ये परिवर्तन नहीं है तो क्या है? आप सोचिए कि 1989 के जब वहाँ नरसंहार हुए कश्मीरी हिंदू या कश्मीरी पंडित तथाकथित जो आप कहते हैं उनका, तो फिर उस पर एफ I आरें भी नहीं हुई, उसका ट्रायल तो चलना बहुत दूर की बात है, उस पर केस भी नहीं हुए। लेकिन 2003 के नरसंहार में फाइल बनी और बनने के बाद जम्मू कश्मीर सरकार ने वो फाइल बंद करवा दी और वहां की जुडिशरी, जो लोअर जुडिशरी है, लोअर जुडिशरी ने भी फाइल बंद कर दी। लेकिन अब चूंकि अपील कौन करने गया था, अपील करने गई थी राज्य सरकार। किसके खिलाफ? एडीजे के ऑर्डर के खिलाफ। और राज्य सरकार अपील में गई थी, राज्य सरकार ने यह कहा था कि हम वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग करके सबके एविडेंस करवा देंगे, जो अलग-अलग शरण शरणार्थी स्थलों में रहते हैं उनकी हम वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग से स्टेटमेंट करवा देंगे, उनका एविडेंस करवा देंगे। नीचे वाला कोर्ट कहता है इसकी आवश्यकता नहीं, ये हो नहीं सकता। हाई कोर्ट ने इस मामले में ये कहा कि भाई वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग से इसका इन्वेस्टिगेशन हो सक, इस, इसका एविडेंस हो सकता है, क्रॉस एग्जामिनेशन हो सकता है। मैं अलाउ करता हूं कि वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से, चूंकि वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग कोविड के बाद बहुत पॉपुलर हो गई है, सिक्योर भी है, इसलिए वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से इसका इस, इसके एविडेंस लिए जाएं, क्रॉस एग्जामिनेशन किया जाए और ट्रायल को एक्सपीडाइट, एक्सपीडाइट मतलब बड़ी तेज़ी से चलाकर दोषियों को सजा दी जाए। अगर लश्कर लश्कर तैयबा का एक कमांडर मर गया है तो बाकी जो लोग उसमें नामजद हैं, जिनकी पहचान हो चुकी है या जिनके खिलाफ एविडेंसेस हैं, उनकी गिरफ्तारी रेड अलर्ट नोटिस जारी करिए, रेड कॉर्नर नोटिस जारी करिए। और रेड कॉर्नर नोटिस जारी करके भारत में हैं या विदेशों में हैं, भारत के किसी कोने में भागकर जा चुके हैं, आप इंटेलिजेंस एक्टिव करिए, होम मिनिस्ट्री को लिखिए, दूसरे प्रदेशों में जाकर इन्वेस्टिगेट करिए, दूसरे प्रदेशों की सहायता लीजिए, देश के बाहर जा चुके हैं तो इंटरपोल की मदद लीजिए। मतलब आप क्या नहीं कर सकते? जब आप ट्रायल ही नहीं चलाना चाहते हैं तो आप ढूंढेंगे कैसे, अभियुक्त कैसे ढूंढेंगे? इसलिए इन अभियुक्तों को लेकर आया जाए, इनका ट्रायल तो एटलीस्ट शुरू करो। ट्रायल शुरू करके जो बाधा पैदा होती है उस बाधा पर जाना चाहिए। लेकिन आप जब ये कह देंगे ट्रायल ही नहीं चलना चाहिए, जब आप ये कह दें कि वो अब जो जो प्रोसिक्यूशन है, प्रोसिक्यूशन तो विभिन्न शरणार्थी स्थलों पर रहते हैं, वो आ ही नहीं सकते, इसलिए हम ट्रायल नहीं चलाना चाहते। अब ये कहते हैं कि लश्कर तैयबा का एक जो कमांडर इन चीफ था उसकी हत्या हो चुकी है, उसको उसका इनकाउंटर हो चुका है, तो बाकी साथी बाहर जा चुके हैं, वो यहाँ पर लोकल है ही नहीं, तो फिर आप पुलिस किस बात के हैं? आप पुलिस इस बात के हैं ना कि उनको लेकर आइए। लेकिन आप मतलब लगातार कोर्ट कह रही है नहीं नहीं ये नहीं हो सकता। तो हाई कोर्ट ने, सुप्रीम कोर्ट ने जब हाई कोर्ट को कहा था कि भाई इसको संज्ञान में लीजिए, हाई कोर्ट ने आदेश किया है और ये कहा है कि इसका एक्सपेडाइट ट्रायल चलना चाहिए। 20 वर्ष बाद, 20 साल हो गए नरसंहार के, आप सोचिए कि उन परिवारों पर क्या बीतती होगी जिनके घरों पर हत्या हुई। तो उन 24 परिवारों पर जिन 24 लोगों की हत्या हुई थी एक साथ, उन 24 परिवारों पर क्या बीतती होगी। बात तो यह है कि इस्लाम शांति का दूत है, इन इस्लाम शांति का जनक है, इस्लाम तो शांति का रिलीजन है, लेकिन नरसंहार उसी नाम से होते हैं। पाकिस्तान उसके पीछे रहा है। पाकिस्तान आजकल बड़ा सेकुलर हो गया है, पाकिस्तान हिंदुओं की वहाँ बड़ी सुरक्षा कर रहा है, पाकिस्तान मंदिरों की रखवाली कर रहा है, पाकिस्तान बहुत कुछ कर रहा है। लेकिन वही पाकिस्तान लश्कर तैयबा जैसे आतंकवादियों को भेजकर जम्मू कश्मीर में कश्मीरी पंडित या कश्मीरी हिंदुओं की हत्या करवाता है और जम्मू कश्मीर की सरकार उसमें ये मदद करती है, जम्मू कश्मीर की जो लोकल कोर्ट, लोअर कोर्ट है, वो ये मदद करती है कि इस पर ट्रायल भी नहीं चलाया जा सकता। कमाल की फिलॉसफी है, लेकिन देर आए दुरुस्त आए। ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट के डायरेक्शन पर हाई कोर्ट ने जो आदेश किया है वो काबिल तारीफ़ है। मैं उम्मीद करता हूं कि उन्नीस सौ नवासी नब्बे का जो जनसंहार हुआ था उस जनसंहार की भी इन्वेस्टिगेशन पूरी करेगी जम्मू कश्मीर सरकार और उस पर ट्रायल चलाया जा सकता है। आप सोचो कि नवासी नब्बे का जनसंहार है, उन्नीस सौ चौरासी के 1984 के जो नरसंहार हुआ था, सिख सिखों के ऊपर हमले हुए थे, उन पर आज भी पनिशमेंट दिया जा रहा है। डिफरेंट स्टेट गवर्नमेंटें उस पर एक्शन ले रही हैं, तमाम तरह के कमीशन उस पर बैठे हुए, लेकिन 1989 में, मतलब उसके पांच वर्ष बाद जिन लोगों का जनसंहार हुआ उस पर एफआईआर भी नहीं हुई। ये कमाल का फिलॉसफी जम्मू कश्मीर सरकार की है, जम्मू कश्मीर राज्य की है। मुझे लगता है कि अब समय आ गया है कि वो सारी फाइलें धीरे धीरे खुलने लगेंगी, क्योंकि 1989-90 के बाद जो लोग वहाँ से माइग्रेट कर गए थे उन लोगों की प्रॉपर्टियां उनके ही अपने मित्रों ने, जिन्होंने उनको घरों को ताक कर रखा था, उन्होंने ही औने पौने भाव में लिखवाई थी। उस पर भी जम्मू कश्मीर की सरकार ने सर्कुलर जारी करके कहा कि अगर आप वो ज़मीनें वापस लेना चाहते हैं तो जितने पैसे सामने वाले ने आपको उस समय दिए थे लिखा पढ़ी में, उतने पैसे उनको दीजिए, रजिस्ट्रियां सब रिवर्स हो जाएंगी। जो लोग भी उसमें हैं उन्होंने कोशिश की। जम्मू कश्मीर में जो जम्मू कश्मीर बैंक का मसला था जिसमें बहुत सारे घोटाले इन्वॉल्व थे, वो घोटाले खुल गए हैं। रोशनी एक्ट जिसमें सरकारी ज़मीन की, भारत सरकार की ज़मीन को अपने लोगों को अलॉट कर दिया गया था, वो सारी ज़मीनें वापस आ रही हैं। रोशनी एक्ट कैंसिल कर दिया गया, रोशनी एक्ट में अलॉटमेंट वापस कर दिए गए हैं।
वाल्मीकि समाज को इक्वलिटी मिल गई है। वहाँ जम्मू कश्मीर में जो पाक ऑक्यूपाइड जम्मू कश्मीर के पाका को मतलब वेस्ट पाक रिफ्यूजीज थे, उनको अभी तक कोई अधिकार नहीं दिया गया था, अब उनको अधिकार दिए जा रहे हैं। जम्मू कश्मीर में इन्वेस्टमेंट हो रहा है, जम्मू कश्मीर के अंदर अब डेवलपमेंट हो रहा है, जम्मू कश्मीर में हिंदुओं का के साथ इंसाफ हो रहा है, अलग से कॉलोनी बसाने की कोशिश की जा रही है, लोगों को रिहेबिलिटेट करने की कोशिश की जा रही है, तो भी प्रश्न है सरकार के ऊपर। मतलब आप परिवर्तन देखना चाहते हो तो कैसे एक साथ परिवर्तन कैसे हो जाएगा? परिवर्तन में अगर ये देखना चाहते हैं कि जिन, जिस कम्युनिटी ने ये नरसंहार, जिस कम्युनिटी के लोगों ने नरसंहार किए तो वो पूरी कम्युनिटी वहां खत्म कर दिया, कैसे हो सकता है? लेकिन सरकार अपने अंदाज में, अपने स्टाइल में पूरा काम कर रही है और जम्मू कश्मीर एक मैसेज है पूरे देश के लिए कि मोदी सरकार बैठी हुई है केंद्र में, वो किसी को भी नहीं छोड़ेगी। देर से हो सकता है, लेकिन क्योंकि सिस्टम बीच में बाधा आता है, लेकिन उस सिस्टम को सही किया जाएगा और उस उन उन मामलों को न्यायालय में लाया जाएगा और उन लोगों को कम से कम इंसाफ तो दे ही सकते हैं, उनके लोगों को वापस नहीं कर सकते, उनके साथ संवेदना रख सकते हैं, लेकिन उनके साथ इंसाफ तो किया जा सकता है। इतना तो सरकार का दायित्व बनता है, वो करेगी। और भविष्य में ऐसी कोई घटनाएं ना हो, ये भी सरकार का दायित्व बनता है। मुझे लगता है कि जो करना चाहिए सरकारों को वो कर रही हैं। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।